नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Shah Rukh Khan के बेटे आर्यन खान को एक बार फिर कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। आर्यन खान को जमानत नहीं मिल पाई है। मुश्किलें लगातार Shah Rukh Khan के बेटे आर्यन खान की बढ़ती नजर आ रही हैं। ड्रग्स मामले में आर्यन खान की गिरफ्तारी के बाद से लगातार उनकी जमानत के लेकर तमाम कोशिशें उनकी तरफ से जो वकील कोर्ट में पेश हो रहे हैं अमित देसाई, उनकी तरफ से दी जा रही हैं। तमाम दलीलें फिलहाल फेल होती नजर आ रही हैं, चूंकि कोर्ट से उनको जमानत नहीं मिली है, बल्कि 20 अक्टूबर तक के लिए फैसला सुरक्षित रख लिया गया है। यानी अब 20 अक्टूबर के बाद इस पूरे मामले पर सुनवाई होगी। तो फिलहाल 6 दिन और आर्यन खान को जेल में गुजारने होंगे और उसके बाद आने वाले वक्त में इस पूरे मामले पर फैसला होगा। आपको बता दें, 3 अक्टूबर को आर्यन खान को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने हिरासत में लिया था और उसके बाद से लगातार उनसे पूछताछ भी की गई। और आपको बता दें, तमाम बड़ी बातें इस पूरे ड्रग्स मामले में निकलकर सामने आई हैं। जिस तरीके से Mumbai के क्रूज पर जो रेव पार्टी हो रही थी, उसमें नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की ओर से इस रेड को अंजाम दिया गया था। एक सीक्रेट ऑपरेशन था जिसमें आर्यन खान की गिरफ्तारी सबसे पहले इस पूरे मामले में हुई। उसके बाद अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमेचा को भी गिरफ्तार किया गया और फिलहाल इनकी जमानत याचिका पर एनडीपीएस कोर्ट में सुनवाई जारी थी, लेकिन तमाम दलीलें जो हैं वो अमित देसाई की वहां फेल हो गई। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की ओर से ये साफ तौर पर कहा गया है कि आर्यन खान के खिलाफ उनके पास तमाम पर्याप्त सबूत हैं और ये जो धाराएं हैं ये गैर जमानती धाराएं हैं, तो ऐसे में जमानत का विरोध एनसीबी की ओर से किया गया और साफ तौर पर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो लगातार इस बात को दोहरा रही है कि आर्यन खान के पास से जो चैट बरामद हुई है, उनके फोन से जो चैट उन्हें हासिल हुई है, उसमें तमाम बड़े ड्रग नेक्सस के कहीं ना कहीं खुलासे आने वाले वक्त में उसके माध्यम से हो सकते हैं। क्योंकि इंटरनेशनल ड्रग सिंडिकेट का जिक्र भी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की ओर से किया गया। क्योंकि आर्यन खान विदेशी नागरिक के संपर्क में थे, विदेशी ड्रग पेडलर को भी गिरफ्तार किया गया है, जिसके पास से ये जो ड्रग है ये नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने जब्त की है। और एक बार फिर ये एनसीबी की ओर से कोर्ट में दोहराया गया है कि दरअसल एक विदेशी नागरिक को गिरफ्तार किया गया जिसके पास से ड्रग्स जब्त की गई है और इस पूरे मामले को लेकर वो विदेश मंत्रालय के संपर्क में भी है। चूंकि आर्यन खान ने विदेशों में पढ़ाई की है, तो ऐसे में ये माना जा रहा है कि वो विदेशों में जो ड्रग पैडलर हैं उनके साथ संपर्क में थे, जिसका जिक्र उनकी व्हाट्सएप चैट में भी मिला है और उसके लिए उन्होंने कोड वर्ड का इस्तेमाल किया था, जिसमें से फुटबॉल एक कोड वर्ड था जो एनसीबी ने जिसका जिक्र किया। और अरबाज मर्चेंट चूंकि उनके दोस्त हैं पिछले पंद्रह सालों से और उनके पास से एनसीबी को इस पूरी रेड के दौरान ड्रग जब्त उन्होंने किया था, उनके जूतों में ड्रग्स मिला था। और चूंकि अरबाज मर्चेंट और आर्यन खान दोनों एक साथ मन्नत से एक ही गाड़ी में उस क्रूज पर रेव पार्टी के लिए निकले थे, तो ऐसे में जहां अमित देसाई की ओर से ये दलीलें लगातार दी जा रही हैं कि दरअसल आर्यन खान सिर्फ ड्रग का सेवन कर रहे थे, उनके पास से कोई ड्रग जब्त नहीं की गई है, कोई भी ड्रग उनके पास से बरामद नहीं की गई है, लेकिन एनसीबी ने उनकी तमाम दलीलों पर सवाल उठाए हैं कि दरअसल अरबाज मर्चेंट जो कि उनके साथ थे मन्नत में भी, यानी शाहरुख खान के बंगले में भी उनके साथ थे, एक साथ वहां से निकले हैं, तो फिर आर्यन खान को इस पूरे मामले से अलग कैसे किया जा सकता है? तो यही सवाल है जो एक बार फिर से एनसीबी ने तमाम अपने जो उन्होंने छानबीन इस पूरे मामले में की है, जो आर्यन खान से पूछताछ हुई है, जो अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमेचा से उन्होंने पूछताछ की है, उसमें जो उन्हें सबूत हाथ लगे हैं, तमाम बड़ी बातें उनकी तरफ से कही गई। एनसीबी ने साफ तौर पर उनकी जमानत का विरोध करते हुए ये कहा है कि आर्यन पर गैर जमानती धाराएं लगी हुई हैं, सबूत के आधार पर उनकी गिरफ्तारी हुई है, आरोपियों के खिलाफ ठोस सबूत है और तभी उनकी गिरफ्तारी इस पूरे मामले में की गई है। और इतना ही नहीं, इंटरनेशनल लिंक की बात एक बार फिर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की ओर से कोर्ट में दोहराई गई। तो एएसजी की ओर से तमाम एनसीबी की जो दलीलें हैं वो कोर्ट में रखी गई, लेकिन वहीं अमित देसाई और जिस तरीके से तमाम बड़े वकीलों की फौज शाहरुख खान ने अपने बेटे के बचाव के लिए उतारी, वो तमाम चीजें फिलहाल कोर्ट में फेल हो चुकी हैं। अब छह दिन और आर्यन खान को जेल में गुजारने होंगे, लेकिन जिस तरीके से बॉलीवुड का एक बड़ा तबका आर्यन खान के बचाव में आकर खड़ा हो गया है, वो अपने आप में दुर्भाग्यपूर्ण है कि किस तरीके से आर्यन खान इस पूरे ड्रग नेक्सस के सरगना भी हो सकते हैं। जिस तरीके के सबूत नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को हाथ लगे हैं, जिस तरीके से वो पूरी व्हाट्सएप चैट हाथ लगी है और कोर्ट में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ये कह चुकी है कि दरअसल इस पूरे मामले में आरोपी नंबर वन आर्यन खान ही है, वही ड्रग पैडलर के साथ संपर्क में थे, वही अरबाज मर्चेंट से लगातार बातचीत कर रहे थे। तमाम कोड वर्ड का इस्तेमाल न सिर्फ ड्रग खरीदने के लिए बल्कि बेचने के लिए भी किया गया है। उन्होंने ये साफ तौर पर कोर्ट में एनसीबी की ओर से कहा गया है कि आर्यन खान ये बात कह चुके हैं कि वो पिछले चार साल से ड्रग का सेवन कर रहे थे, लेकिन आर्यन खान न सिर्फ ड्रग का सेवन कर रहे थे बल्कि जितनी मात्रा में ड्रग्स का जिक्र जो है वो व्हाट्सएप चैट में किया गया है वो दरअसल पर्सनल यूज के लिए नहीं हो सकती है, वो बेचने और खरीदने का ये धंधा भी उनकी तरफ से चलाया जा रहा था। इसका जिक्र भी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने कोर्ट में किया और एक बार फिर से एनसीबी ने अपनी तमाम वही दलीलें दोहराई हैं, लेकिन ये साफ तौर पर कहा गया है कि इंटरनेशनल ड्रग सिंडिकेट को लेकर भी उन्होंने पूरा जो शक है वो जाहिर किया है कि उसका हिस्सा आर्यन खान हो सकते हैं। इसको लेकर उन्हें छानबीन करनी है और चूंकि 20 लोगों की गिरफ्तारी इस पूरे मामले में हो चुकी है तो ऐसे में ये पूरा का पूरा जो मामला है अब बेहद गंभीर हो चुका है। इसमें जांच बहुत जरूरी है क्योंकि बॉलीवुड में खासतौर पर युवाओं में जिस तरीके से ये पूरा ड्रग्स का नेक्सस चल रहा है, इसे ध्वस्त करना बहुत जरूरी है। इसलिए आर्यन खान को फिलहाल जेल में ही रखा जाए। अगर आर्यन खान जमानत उन्हें मिलती है तो कहीं ना कहीं एक सही मैसेज जो है वो, वो जनता के बीच नहीं पहुंच पाएगा। जाहिर तौर पर चूंकि शाहरुख खान के बेटे हैं आर्यन खान, और ऐसे में अगर उन्हें जमानत मिलती है तो कहीं ना कहीं जो अभी तक एनसीबी ने कार्रवाई की है उस पर पूरी तरीके से पानी भी फिर सकता है। चूंकि अभी एनसीबी की इस कार्रवाई ने यह साफ कर दिया है कि बड़े से बड़े एक्टर का बेटा हो या बड़े से बड़ी हस्ती का कोई भी बच्चा हो, वो एनसीबी के रडार पर आ सकता है अगर इस तरीके से इस पूरे ड्रग कारोबार में लिप्त पाया गया तो। तो फिलहाल ये तमाम बड़ी दलीलें हैं जो एनसीबी की ओर से कोर्ट में रखी गई, लेकिन वहीं आर्यन खान के वकील अमित देसाई जो कि एक जाने माने वकील हैं और रिया चक्रवर्ती से लेकर शौविक चक्रवर्ती जो कि उनके भाई हैं, सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद, उनकी हत्या के बाद वो उसमें ड्रग्स मामले में उनकी गिरफ्तारी हुई थी, तब कोर्ट में अमित देसाई ने ही उनकी पैरवी की थी। और एक बार फिर इस पूरे मामले में जब सुनवाई कोर्ट में हो रही थी तो अमित देसाई ने शौविक चक्रवर्ती के मामले का हवाला देते हुए ये कहा कि चार्जशीट पेश होने के तुरंत बाद शौविक को जमानत मिल गई थी, तो ऐसे में अब आर्यन खान को भी जमानत मिल जानी चाहिए। इतना ही नहीं, वे छोटे बच्चे हैं और जमानत पर उनकी विचार किया जाना चाहिए, ये भी दलीलें लगातार उनकी तरफ से दी जा रही हैं। लेकिन फिलहाल एएसजी ने ये साफ तौर पर कहा है, जो कि एनसीबी के वकील आ, कोर्ट में पेश हुए, कि वो उनके इन तमाम दलीलों से सहमत नहीं है। ये हमारी आने वाली पीढ़ी है, पूरा देश उन पर निर्भर होगा। महात्मा गांधी जी की भूमि में हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने इसकी कल्पना नहीं की थी। एनसीबी की ओर से लगातार इस बात को कहा जा रहा है कि दरअसल इस पूरे नेक्सस को ध्वस्त करना बहुत जरूरी है। तो ऐसे में आर्यन खान हो, अरबाज मर्चेंट हो या मुनमुन धमेचा हो, उन्हें फिलहाल एनसीबी की गिरफ्त में रखना, उन्हें जेल में रखना बेहद जरूरी है। लेकिन फिलहाल आर्यन खान जो उम्मीद लगाए बैठे थे कि जमानत मिलेगी, शाहरुख खान लगातार ये उम्मीद में थे, लेकिन आज उम्मीदों पर एक बार फिर पानी फिर चुका है। अब कोर्ट में 20 अक्टूबर को इस पूरे मामले की सुनवाई होगी। फिलहाल फैसला सुरक्षित रखा गया है, तो कोर्ट में 20 अक्टूबर को क्या होगा, क्या कुछ फैसला कोर्ट सुनाएगी, ये देखना होगा। लेकिन फिलहाल शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की जमानत नहीं मिल पाई है उनको और मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। अब छह दिन और सलाखों के पीछे गुजारने होंगे और आने वाले वक्त में भी क्या फैसला कोर्ट सुनाएगी उस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। लेकिन झटका न सिर्फ शाहरुख खान के लिए है बल्कि बॉलीवुड के उन तमाम हस्तियों के लिए भी है जो आर्यन खान की समर्थन में लगातार ट्वीट कर रहे थे। आर्यन खान बच्चा है, ये दलीलें उनकी तरफ से दी जा रही थी। आर्यन खान को इसलिए परेशान किया जा रहा है चूंकि वो मुसलमान हैं, आर्यन खान को इसलिए परेशान किया जा रहा है चूंकि वो शाहरुख खान का बेटा है। ये तमाम बड़े जो बयान है वो बॉलीवुड हस्तियों की ओर से आ चुके हैं। तो पूरी तरीके से उन्हें भी एक बड़ा झटका है जिस तरीके से लगातार एनसीबी इस पूरे Mumbai क्रूज ड्रग्स मामले में फिलहाल छानबीन कर रही है। तो कोर्ट में सारी दलीलें फेल होने के बाद आर्यन खान को छह दिन की और जेल जो है वो हो चुकी है और 20 अक्टूबर को क्या फैसला कोर्ट सुनाएगा ये देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।